हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है, स्किप ज़रा सा भी नहीं करना और वीडियो को देखना है एंड तक। अगर आप स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर जाएंगे। ओके दोस्तों, थंबनेल देख के समझ गए होंगे दोस्तों वीडियो किस बारे में है। ओके दोस्तों, तो एंड तक देखिएगा और इनकेस आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बनता है और बेल आइकन को भी दबा देना। ओके दोस्तों, तो दोस्तों मैं विशाल इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों आप जनरल जनरली रोज़, रोज़ की क्या वरना कभी-कभी तो आप गूगल मैप को यूज़ करते ही होंगे। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत सारे लोग इसे यूज़ करते हैं। मेट्रो सिटी में हर कोई इसे डेली बेसिस पे यूज़ करता है। इनकेस अगर आप भी यूज़ करते हैं तो आपके लिए एक बहुत अच्छी सेटिंग मैं बताने जा रहा हूँ। क्या वो सेटिंग है मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों उससे पहले एक बात जान लेते हैं, गूगल मैप को चालू करने के लिए लोकेशन का होना बहुत ज़रूरी है और उसके लिए आपका रनिंग वाईफाई होना बहुत ज़रूरी है। वाईफाई हो या फिर आपका खुद का प्राइवेट इंटरनेट हो। ओके दोस्तों, सिम में इंटरनेट डला हुआ हो। लेकिन दोस्तों व्हाट इफ़ कि आपके पास सफिशिएंट इंटरनेट है और आप चाहते हैं कि एक सफिशिएंट इंटरनेट ही इस पर वेस्ट हो गूगल मैप पे और उससे ज़्यादा वेस्ट ना हो, तो ऐसा पॉसिबल है। तो इसके लिए गूगल मैप ने एक सेटिंग निकाली है जिसे बोलते हैं ऑफलाइन, जिसके बारे में बहुत लोग जानते हैं और बहुत लोग नहीं। जो लोग जानते हैं अच्छी बात है, लेकिन आप देखिएगा वीडियो को फिर भी एंड तक। ओके दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको गूगल मैप को खोलना होगा। गूगल मैप को आप जैसे ही खोलेंगे दोस्तों, यहाँ पे गूगल मैप आ जाएगा। रनिंग वाईफाई है मेरा तो अभी ये चालू है। ओके दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा कैसे इसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जाना होगा, आइकन पे क्लिक करना होगा, ऑफलाइन मैप पे जाना होगा। ओके दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आता है जिसे बोलते हैं select your own map. Okay दोस्तों, यानी कि जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे अब ये बताएगा आपका जो मैप है उसे ये डाउनलोड कर लेगा और आप उसे ऑफलाइन यूज़ कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसे यूज़ करने के लिए आप चाहें तो अपना वाईफाई का यूज़ कर सकते हैं, जैसे भी आप यूज़ करना चाहें, और देन इसे ऑफलाइन इस मैप को यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों बात समझ में आई। इस मैप को यहाँ पे इस तरीके से आप जितना करना चाहते हैं, जितना जो भी आपकी लोकेशन, जैसे कि मेरी लोकेशन ये है। ओके दोस्तों, तो मैं इसे कॉर्नर से कॉर्नर के लिए मिला सकता हूँ। ये मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ, जैसे कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों दूसरे कॉर्नर पे, लेफ्ट अपर कॉर्नर पे राई, मुझे यहाँ पे जाना और मैं यू आर हेयर पे हूँ, तो मुझे इतना वाईफाई इतना मैप डाउनलोड करना ही पड़ेगा। तो इसके लिए टू नाइन्टी एम बी ये मांग रहा है और इन केस अगर आप इसे रनिंग में यूज़ करेंगे तो एक जी बी से ऊपर फूक जाएगा। तो आप टू नाइन्टी एम बी का ये मैप डाउनलोड कर सकते हैं। इन केस आपकी लोकेशन छोटी है तो इस तरीके से जूम कर सकते हैं। इसके लिए आपको और कम वाईफाई जो भी आपका इंटरनेट है वो फूकेगा। तो इस तरीके से जितना जूम करेंगे उतना ये आपका बताता चलेगा। इस तरीके से ये आप एम बी इसका घटता जाएगा। ओके दोस्तों, अब जैसे कि मुझे एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन जाना हो, मेरी दोनों लोकेशन इस मैप में आ चुकी हैं, तो मैं इसको डाउनलोड कर लूँगा। ओके दोस्तों, इस तरीके से मैं इसे डाउनलोड कर लूँगा। डाउनलोड करने के बाद जैसे ही ये डाउनलोड हो जाएगा, अब देखिए दोस्तों ये हो चुका है डाउनलोड, मतलब ये थोड़ी देर में डाउनलोड हो जाएगा। और जैसे ही ये डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद आप इसे ऑफलाइन यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आप चाहें तो अपना नेट बंद कर सकते हैं, नेट बंद कीजिएगा। जैसे कि देख सकते हैं नीचे वाली लोकेशन में एक ऑलरेडी मेरा डाउनलोडेड मैप है, तो इस पर मैं क्लिक कर सकता हूँ और ये देखिए अपडेट करने की बोल रहा है। इनकेस आप अपडेट नहीं करना चाहते तो दैट्स ओके, आप इस पर क्लिक करके यहाँ से ये रनिंग हो जाएगा। ओके दोस्तों, अब इसमें आपका नेट नहीं फूकेगा, है ना कूल, कितना मज़ेदार है। तो आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। बहुत amazing ये ट्रिक है जो लोग जनरली यूज़ नहीं करते हैं, जो कि यूज़ करनी चाहिए। ओके दोस्तों, तो यूज़ कर सकते हैं इस amazing टेक्निक को, जो अगर आपको पता थी तो भी वीडियो लाइक कीजिएगा, और अगर वीडियो पसंद आई है, आपने पहली बार इस सेटिंग को जाना है तो भी वीडियो को लाइक करना बनता है। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो बनाने में, उसके बारे में रिसर्च करने में, उसके बारे में जानने में, उसके बारे में वीडियो बनाने में, और देन एडिटिंग करके उसे अपलोड करने में। दोस्तों ये पूरा एक दिन की मेहनत होती है, तो प्लीज़ एक लाइक और एक सब्सक्राइब बनता है। ओके दोस्तों, तो मैं विशाल अग्रवाल आप सबका तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ और बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing टिप्स ट्रिक्स वीडियोस के साथ। ओके दोस्तों, बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।